दोस्तों इस वीडियो में सीखेंगे पेंट का बेल्ट ग्रीप बनाना इस तरीके से आपको बेल्ट ग्रीप किस तरीके से बनाते हैं तो आपको मैं बताऊंगा कि पेंट का ग्रीप किस तरीके से बनाते हैं दोस्तों यह मैंने एक ग्रीप रोल बनाया है तो आपको मैं बता इसको मोड लेना है इस तरीके से मोड लेना है और यहां पर परेस लगा लेनी है इस तरीके से और प्रेस लगने के बाद में दोस्तों हमारी है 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 न है यहां पर इस अधाय करा रहे इसको और यहां पर इस तरीके से निसान लगा लेने हैं इस तरीके से और निसान लगाने के बाद में दोस्तों जो हमने लाइन पीची है उसको यहां से इस तरीके से कटिंग कर लेनी है नपको नपेः निसान पहला कSTR्चा अब का धद सी नपकाई लाइन को act S. नपको यहां से इसकोऊ से नित्ट नपको. किस तरीखे से बनाते हैं और सीर्टे हैं इसको सिर्षा काट लेना है करें ऐसे तेज़ज़ पटियान काट लेनी है और इसके बाद हिम बताऊंगा किस तरीचे से इन पत्लियों को हमें इस तरीके से यहाँ पर रख़के और सिलाय लगा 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 लेनी होगा इस तरीके से फ्र्चतियों पर सिलाय लगा लेनी है और इसके बाद में यहां से इसकी किराई करेंगे प्रेश से, इस तरीके से, जितने हमारी यह जोड हैं इसको यहां से चीर लेना है, इस तरीके से इसको चीर लेना है और चीरने के बाद में इसके दो हिस्से कर लेने है इसके दो हिस्से कर लेने है यहां से इसके कटिन कर लेनी है इस तरीके से और इसके बाद में प्रेस की सायता से हम इसको बरवबर में रखेंगे और यहां पर हम प्रेस लगाएंगे इस तरीके से इस तरीके से प्रेस लगाते जाएंगे और मोड़ते जाएंगे एक पट्टी के हो तो हम इस तरीके से मोड़ लेंगे और यह साइड में कपड़ा बचा हुआ एक्स्टा इसकी कटिंग कर लेंगे इस बूत्रा कपड़ा बचा हुआ है इसको हमें इसकी बरोबर में नहीं रखना है सिलाई मार्जन रखे और फिर हमें ये प्रेस लगानी है इस तरीके से कर दो करना है दोस्तों यह रोल है यह रोल है तो इसको बताएंगे हम किस तरीके से बढाएंगे तो दोस्तों सबसे पहले तो हमें इस रोल को इस तरीके से मसीन के नीचे रख लेना है और रखने के बाद में यहां से जो हमने यह सिलाई का आदाएं की छोड़ा था यह इस तरीके से रख लेना है इस तरीके से रख लेना है और यह हमारा नीचे का है इसको आदे दूर में रख लेना है इस तरीके से और यहां पर हम इसकी शिलाई चलाएंगे इस्परी किसे इस्परी किसे, इसलाई करें इसकी और इसके बाद में यहां से इसकी कटिंग कर लेंगे और इसके बाद में दोस्तों तो हमने यह दूसरी हमने बरोबर में गोड़ी कि जो हमने बरोबर में मोड़ी थी, यह हमें इस तरीके से रख लेना है इस तरीके से इस तरीके से सिलाई लगा लेनी है और लगाने के बाद में इसको इस तरीके से रख देना है इस तरीके से और यहां पर हमें एक लख की सिलाई और लख लगा लेनी होगी इस तरीके से इस तरीके से दोस्तों यह हमारा प्रेंट का गरीब है यह बनके तयार है और इसको काम में ले तके हैं इस तरीके से तो दोस्तों वीडियो आपको पसंद आईगे तो नाई करना मतबूर न दोस्तों तो आज की वीडियो में इतना ही मिलेंगे और नई जानकारी के साथ थेंक्यू